C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पृष्ठ संख्या 32 पाठ चार, कहानी परछाइयों से।
यहाँ पृष्ठ संख्या 32 पर दशहरे पर्व का एक चित्र दिया गया है, जिसमें रावण और राम के परछाई चित्र दिए गए हैं। साथ ही चित्र के कोनों पर दो बच्चे बने हुए हैं, एक लड़का और एक लड़की। लड़का कहता है,
बहुत खूब, ये परछाइयाँ बहुत अद्भुत हैं। लड़की ने कहा,
ये परछाइयाँ कैसे बन रही हैं?
नकुल ने गाँव के मेले में एक ऐसा नाटक देखा जो परछाइयों द्वारा दर्शाया जाता है, जिसे तोगलू गोम्बेयत के नाम से जाना जाता है। वो सब परछाइयों को देखकर खुश और अचंभित हो गए। उन्होंने भी परछाइयाँ बनाने की सोची। वो सब अपनी उंगलियों से विभिन्न पशुओं की परछाई दीवार पर बनाने का प्रयास करने लगे। आप भी कुछ परछाइयाँ बनाने का प्रयास कीजिए। इसके कुछ उदाहरण दिए गए हैं। इस पृष्ठ पर हाथ से बनी कुछ परछाइयाँ दर्शाई गई हैं। बच्चों को कर्नाटक की तोगलू गोम्बेयत कठपुतली कला से परिचित कराइए। तोगलू गोम्बेयत की कठपुतलियाँ चमड़े से बनाई जाती हैं और इसमें प्राचीन भारतीय कथाओं को प्रस्तुत किया जाता है। बच्चों द्वारा देखे गए किसी कठपुतली नृत्य के विषय में उनके साथ बातचीत करें। पृष्ठ संख्या 33।
आओ करें। बच्चों को विभिन्न जानवरों की परछाई एवं उनकी ध्वनियों से संबंधित अभिनय करने के लिए प्रेरित कीजिए। बातचीत करें। क। क्या आपने अपनी या किसी पेड़, कुत्ते, गाय या किसी अन्य जानवर की परछाई देखी है? ख। हमें परछाइयां कब दिखाई देती हैं? ग। कोई परछाई कब गायब हो जाती है? परछाई का खेल। परछाई का खेल। यहाँ पृष्ठ संख्या 33 पर दी गई आकृतियाँ हैं और उनकी परछाइयाँ दी गई हैं। घन, त्रिकोण, बेलनाकार और वृत्त। साथ ही यहाँ पर एक हाथ को टॉर्च पकड़े हुए दिया गया है।
अब ये क्रिया अपने आसपास की अन्य वस्तुओं के साथ कीजिए। उन वस्तुओं के नाम लिखिए जिनकी परछाई आप देख रहे हैं। क। क्या टॉर्च की स्थिति बदलने पर परछाइयों के आकार में परिवर्तन होता है? ख। दिन के किस समय आपकी परछाई सबसे छोटी होती है? ग।
दिन के किस समय आपकी परछाई सबसे लंबी होती है? बच्चों के साथ दिन के अलग-अलग समय में उनकी परछाइयों पर उनके अवलोकन और उसके पीछे के कारण के विषय में चर्चा कीजिए। पृष्ठ संख्या चौंतीस।
आओ अनुरेखण यानी ट्रेस करें। अपने आसपास की वस्तुओं जैसे रबड़, पत्ती, दिया सलाई यानी माचिस यानी माचिस की डिबिया, सिक्के, बोतल का ढक्कन, शार्पनर, गेंद आदि को कागज़ पर रखकर उनके चारों ओर घेरा बनाइए। यहाँ पृष्ठ संख्या 34 पर एक आयताकार आकृति दी गई है, जिसमें एक पेंसिल लिए हुए हाथ और एक दिया सलाई को दिया गया है। घेरे के बाद आपको कौन सी आकृतियाँ समझ में आ रही हैं, उनका चित्र बनाइए। यहाँ पर एक खाली आयताकार आकृति दी गई है।
सोचो, समान ट्रेस वाली वस्तुओं को लिखिए। क, कौन सी वस्तुएँ ढक्कन जैसे घेरे वाली हैं? रिक्त स्थान और रिक्त स्थान। ख, कौन सी वस्तुएँ रबड़ जैसे घेरे वाली हैं? रिक्त स्थान और रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या पैंतीस।
लुका छिपी। वृत्त और आयत लुका छिपी खेल रहे हैं। आयत वृत्त से छिप रहा है। यहाँ पृष्ठ संख्या 35 पर एक घर का चित्र दिया गया है। घर के अंदर रखे सामानों को यहाँ पर दिया गया है। वृत्त कहता है,
एक, दो, तीन, दस।
आयत कहता है,
मैं कहाँ छिपूं? अरे हाँ, अरे जूते का डिब्बा।
जूते का डिब्बा कहता है,
मैं जूते के डिब्बे की सतह जैसा दिखता हूँ। मैं इसके पीछे छुपूँगा।
वृत्त कहता है,
आ रहा हूँ।
वृत्त फिर से कहता है,
आप कहाँ हैं? क्या आप फ़ोटो फ्रेम के पीछे हैं? पृष्ठ संख्या छत्तीस।
वृत्त कहता है,
क्या आप टीवी के पीछे हैं? मैंने आपको पकड़ लिया है। आप जूते के डिब्बे के पीछे हैं। अब मेरी बारी है। एक, दो, तीन, दस।
वृत्त कहता है।
मैं कहाँ छिपूं?
दरवाजे की घंटी बजी और त्रिकोण एवं वर्ग भी आकर खेल में शामिल हो गए।
पृष्ठ संख्या सैंतीस। अब वो सभी एक साथ खेल रहे हैं। क, वृत्त छिप सकता है, घड़ी में, गेंद में, रिक्त स्थान और रिक्त स्थान। ख, आयत छिप सकता है, जूते के डिब्बे में, फ़ोटो फ्रेम में, रिक्त स्थान और रिक्त स्थान।
ग, लेकिन त्रिकोण और वर्ग उलझन में हैं और वो सोचते हैं कि कहाँ छिपना है। उन्हें कुछ ऐसी जगह सुझाएँ जहाँ वो छिप सकें। त्रिकोण छिप सकता है, रिक्त स्थान और रिक्त स्थान। वर्ग छिप सकता है, रिक्त स्थान और रिक्त स्थान।
दरी में रंग भरो। यहाँ पृष्ठ संख्या सैंतीस पर त्रिभुजों, वृत्तों, आयतों और वर्गों के पैटर्न से बनी एक दरी दी गई है। त्रिभुजों में लाल रंग भरिए, वृत्तों में हरा रंग भरिए, आयतों में पीला रंग भरिए और वर्गों में नीला रंग भरिए। अलग-अलग आकृतियों से अपने डिज़ाइन बनाइए और उसमें रंग भरिए। यहाँ पर अपनी आकृतियाँ और डिज़ाइन बनाने के लिए एक आयताकार आकृति दी गई है।
पृष्ठ संख्या 38 कोने पर खड़े हों। नवीन और उसके मित्र एक खेल खेल रहे हैं। नवीन मेज की ओर पीठ करके खड़ा है और ताली बजा रहा है। नवीन के ताली बजाते ही उसके मित्र मेज के चारों ओर दौड़ते हैं। जब नवीन ताली बजाना बंद कर देता है तो सभी मित्र रुक जाते हैं। जो बच्चा मेज के कोने पर नहीं होगा, वो बाहर हो जाएगा। अगली बार बाहर होने वाला खिलाड़ी ताली बजाएगा और खेल जारी रहेगा।
यहाँ पृष्ठ संख्या 38 पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें एक कमरे में एक मेज रखी हुई है। मेज के चारों ओर कुछ बच्चे हैं और एक बच्चा दीवार की तरफ़ मुँह करके खड़ा हुआ ताली बजा रहा है। मेज के चारों ओर जो बच्चे खड़े हैं, उनके नाम हैं उदित, परमजीत, वसीम, नायसा और सीमा। मेज के चार अलग-अलग कोनों पर उदित, परमजीत, नायसा और सीमा हैं। वसीम को कोई कोना नहीं मिला। चित्र समझकर बताइए। क, उन बच्चों के नाम बताइए जो मेज के कोने के पास हैं। ख, अगली बार ताली कौन बजाएगा? ग, वसीम कहाँ खड़ा है? घ, क्या ये खेल एक गोल मेज के चारों ओर खेला जा सकता है? क्यों? अंग, क्या आप हमारे आसपास की ऐसी वस्तुओं के नाम बता सकते हैं जिनके किनारे सीधे हों? च, हमारे आसपास की बहुत सी वस्तुओं के किनारे घुमावदार होते हैं। कुछ उदाहरण यहाँ दिए गए हैं। अपने आसपास और वस्तुएँ ढूंढिए।
यहाँ पर दी गई वस्तुएँ हैं बॉल, अलार्म घड़ी और तरबूज।
पृष्ठ संख्या उनतालीस। आओ सोचें। एक, घुमावदार किनारों वाली वस्तुओं के कितने कोने होते हैं? रिक्त स्थान। दो, कुछ वस्तुओं के नाम बताइए जिनके किनारे सीधे और घुमावदार दोनों होते हैं। रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। ओरिगेमी का मज़ा। क, एक कागज़ लीजिए और उसे मोड़कर एक वर्गाकार कागज़ बना लीजिए। ख, इसके रिक्त स्थान, कोने और रिक्त स्थान किनारे होते हैं। ग, चित्र में बताए अनुसार दो कोनों को जोड़कर इसे आधा मोड़ें। घ, जो आकार आपको मिले उस पर सही का चिन्ह लगाएँ। वृत्त, वर्ग, त्रिभुज। अंगा। इस आकृति में रिक्त स्थान कोने और रिक्त स्थान किनारे हैं। च, त्रिभुज बनाने के लिए कागज़ को फिर से आधे में मोड़ें और फिर उसे खोल दें। छ, अब त्रिभुज के दोनों कोनों से दो त्रिभुज बनाएँ। ज, अब कितने कोने हैं? रिक्त स्थान। झ, तीसरे कोने को ऊपर की ओर मोड़ें और दिखाए अनुसार नाक और आँखें बनाइए। आपका कागज़ से बना कुत्ता तैयार है। क्या आप वर्गाकार कागज़ को मोड़कर चार भुजाओं वाली आकृति बना सकते हैं? इसके कितने कोने हैं? बच्चों से अपने आसपास की वस्तुओं की सतहों, किनारों और कोनों के बारे में पता लगाने को कहें।
यहाँ पृष्ठ संख्या उनतालीस पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें एक वर्गाकार कागज़ की मदद से उसे अलग-अलग आकारों, गोल, वर्ग और त्रिभुज में मोड़ते हुए एक कुत्ता बनाया गया है।
पृष्ठ संख्या 40।
पैटर्न्स। वस्तुओं पर विभिन्न आकृतियों जैसे बोतल के ढक्कन, रबड़, पेंसिल, सिक्के आदि की छाप से डिज़ाइन बनाइए। यहाँ पृष्ठ संख्या 40 पर एक आयताकार आकृति दी गई है, जिसके अंदर शार्पनर, फूल, पेंसिल और सिक्के की मदद से आकृतियाँ बनाई गई हैं।
राधा अपने हाथों में मेहंदी लगा रही है। आप भी कागज़ पर अपने हाथ की छाप लें और उसमें मेहंदी का डिज़ाइन बनाइए। यहाँ पर एक आयताकार आकृति है। यहाँ पर राधा को एक लड़का उसके हाथों पर मेहंदी लगा रहा है।
और इसके सामने मेहंदी वाला हाथ दर्शाया गया है। पृष्ठ संख्या इकतालीस।
आओ करें। नित्या पत्तियों के साथ खेल रही है और पैटर्न बना रही है। यहाँ पृष्ठ संख्या 41 पर पत्तियों से बने कुछ पैटर्न दिए गए हैं। आप कुछ पत्ते इकट्ठा कीजिए और एक डिज़ाइन बनाइए। पत्ती की एक ओर रंग लगाइए और इसे नीचे दिए गए जगह पर छाप लीजिए।
यहाँ पर एक आयताकार खाली आकृति दी गई है। परियोजना कार्य। घर को सजाने में रोहन और चेतन अपनी माँ की सहायता कर रहे हैं। उन्होंने अलग-अलग आकार के कटे हुए कागज़ या कपड़े के टुकड़े का उपयोग करके दीवार पर लटकन यानी वॉल हैंगिंग बनाई है। आप भी अपने घर या कक्षा को सजाने के लिए अपने बड़ों की सहायता से दीवार की लटकन बनाइए। पृष्ठ संख्या बयालीस।
नीचे दिए गए पैटर्न्स को आगे बढ़ाइए। क, यहाँ पर कुछ तीर के निशान दिए गए हैं, जिनमें से कुछ के मुँह ऊपर की तरफ़ हैं और कुछ के मुँह नीचे की तरफ़ हैं। इस पैटर्न को ध्यान में रखते हुए इसी के अनुसार इस पैटर्न को आगे बढ़ाइए। यहाँ पर कुछ फूल और कुछ पंखुड़ियों के पैटर्न को दिया गया है। आगे के रिक्त स्थान में आपको इस पैटर्न को आगे बढ़ाना है। ग, यहाँ आधे वृत्त के चित्र दिए गए हैं। इन वृत्तों में से कुछ वृत्त नीचे की ओर, कुछ दाईं ओर, कुछ ऊपर की ओर, कुछ दाईं ओर और कुछ नीचे की ओर मुँह किए हुए हैं। आगे का स्थान रिक्त है। इस पैटर्न को, इस पैटर्न को समझते हुए आगे के रिक्त स्थान को भरिए। घ, यहाँ पर कुछ वर्ग दिए गए हैं। इस वर्ग को चार भागों में विभाजित किया गया है। इन वर्गों का एक भाग नीले रंग का और बाकी के तीन भाग हरे रंग के हैं। इसके आगे के स्थान पर तीन खाली वर्ग दिए गए हैं। इस पैटर्न को समझते हुए आपको इन तीन खाली वर्गों को भरना है। अंग, यहाँ पर कुछ अंडाकार आकृतियाँ दी गई हैं। इन अंडाकार आकृतियों में कुछ तीर के निशान दिए गए हैं, जिनमें से कुछ के मुँह ऊपर की तरफ़ हैं और कुछ के मुँह नीचे की तरफ़ हैं। आगे के खाली स्थान में कुछ अंडाकार खाली आकृतियाँ दी गई हैं। इन आकृतियों को इस पैटर्न को समझते हुए आपको पूरा करना है। च, यहाँ पर कुछ बेल बूटों का पैटर्न दिया गया है। ये पैटर्न आधा है। इसे समझते हुए आपको इस, इसे समझते हुए आपको बाकी के पैटर्न को पूरा करना है।
छ, यहाँ पर A B B C C D का पैटर्न दिया गया है। ये पैटर्न आधा है, इसे समझते हुए आपको आगे के रिक्त स्थान को इसी पैटर्न को समझते हुए भरना है। ज, यहाँ ए ए, सीधा बी और उल्टा बी, फिर सीधा सी और उल्टा सी, सीधा डी और उल्टा डी, फिर सीधा सी, फिर सीधा ई और उल्टे ई का पैटर्न दिया गया है। इसी पैटर्न को समझते हुए आपको बाकी के रिक्त स्थान को भरना है। झ, यहाँ पर ईंटों की आकृति का पैटर्न दिया गया है, जिन्हें पीले और भूरे रंग से रंगा गया है। ये पैटर्न अधूरा है, इसे पूरा करने के लिए इसी पैटर्न को समझते हुए बाकी के रिक्त स्थान को भरिए।
पृष्ठ संख्या तिरतालीस। किक्कू खरगोश कूदकर चौथी टाइल पर पहुँच जाता है। वो भूल गया कि आगे कहाँ कूदना है। अगली टाइलों पर एक गोला बनाकर उसकी सहायता कीजिए। एक, चार, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान।
यहाँ पृष्ठ नंबर 43 पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में टाइलों का एक पैटर्न दिया गया है, जिस पर एक से लेकर तीस तक संख्याएँ लिखी हुई हैं। संख्या एक से कूदते हुए किक्कू खरगोश संख्या चार तक पहुँचता है।
किक्कू की मम्मी कूदकर छठी टाइल पर पहुँच जाती है। अगली टाइलों पर गलत का चिन्ह बनाकर उसकी सहायता कीजिए। अगली टाइलों पर गलत का चिन्ह बनाकर उनकी सहायता कीजिए। एक, छह, ग्यारह, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। आओ करें। यहाँ दिए गए पैटर्न्स को आगे बढ़ाइए। क, पाँच, दस, पंद्रह, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। ख, सात, चौदह, इक्कीस, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। ग, एक, सात, तेरह, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और शालिनी सिंह, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार और विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुमलता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.